नमस्कार दोस्तों, आज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट टॉपिक पे डिस्कशन करेंगे, that is biofortification of crops के बारे में। आपको पता होना चाहिए कि 16 अक्टूबर को मनाया जाता है वर्ल्ड फूड डे और इसी के साथ साथ इस साल 2020 में हम सेलिब्रेट कर रहे हैं फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी। और इन सभी चीज़ों को देखते हुए भारत सरकार ने कुछ इंपॉर्टेंट कदम लिए हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर सेवेंटी फाइव रुपीज़ का कमेमोरेटिव कॉइन रिलीज किया गया है एफएओ के सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी पर। और वर्ल्ड फूड डे के दिन, दैट इज कल की बात है, 16 अक्टूबर को भारत सरकार के द्वारा रिलीज किया गया 17 new biofortified varieties of 8 crops to fight malnutrition. आपको पता है आज भी हमारे देश के अंदर जो malnutrition की समस्या है, कुपोषण की समस्या है, काफी ज्यादा है। इसके लिए जरूरी हो जाता है कि न्यूट्रिशियस फूड डाइट यहां पर बच्चों को, सभी को मिल सके ताकि malnutrition से हम लड़ने में सफल हों। इसी को देखते हुए यहां पर हम इस वीडियो में जानेंगे कि ये biofortification क्या होता है, ये कौन-कौन से crop रिलीज किए गए हैं, किस तरह से मदद करेगा malnutrition से लड़ने में। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्स है, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो यहां पर आप देख सकते हो कि सेवेंटी फाइव रुपीज का ये एफएओ के सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी पर रिलीज किया गया। और ये बेसिकली जो रिलीज है ये एक तरह से लॉन्ग स्टैंडिंग जो रिलेशन है भारत और एफएओ के बीच में, उसको दर्शाने की कोशिश की गई। और इससे यह भी बताया गया कि किस तरह से जो एग्रीकल्चर और न्यूट्रिशन है वो भारत सरकार के एकदम हाईएस्ट प्रायोरिटी में आता है। और यहां पर गवर्नमेंट का जो रिजॉल्व है हंगर को एलिमिनेट करना, अंडर नरिशमेंट को एलिमिनेट करना, malnutrition को खत्म करना, और आपको तो पता ही होगा कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं वहां पर भी हंगर को मिटाने के लिए जिक्र किया गया है। और इस पूरे यहां पर जो सेलिब्रेशन किया गया इसमें आंगनवाड़ी से लेकर कृषि विज्ञान केंद्र, ऑर्गेनिक एंड हॉर्टिकल्चर मिशन, जितने भी इवेंट्स थे एक तरह से यहां पर पार्टिसिपेट सभी को लाने की कोशिश की गई। लेकिन अब हम आते हैं अपने सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दे पर, दैट इज ये जो biofortification की बात हो रही है, यहां पर कौन-कौन से क्रॉप्स रिलीज किए गए हैं वो तो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उसके पहले आपको पता होना चाहिए कि ये fortification क्या होता है। आपको पता होना चाहिए ये biofortification क्या होता है। तो यहां पर fortification का सिंपल अर्थ ये हुआ कि जो फूड हम कंज्यूम करते हैं, कोई भी अनाज, राइस, किसी भी प्रकार का जो हम फूड कंज्यूम करते हैं, तो उस फूड के अंदर डेलिबरेटली, इंटेंशनली यहां पर उसका जो एसेंशियल माइक्रोन्यूट्रिएंट है उसको इंक्रीज करने की कोशिश की जाती है। अगर कोई crop है जहां पर न्यूट्रिशियस वैल्यू उतनी ज्यादा नहीं है उसकी, उसके बावजूद भी हम मैनुअली उसके अंदर अगर उसके माइक्रो न्यूट्रिएंट को इंक्रीज कर देते हैं तो इसी को कहा जाता है fortification. तो बेसिकली ओवरऑल आप कह सकते हो to improve the nutritional quality of the food, ताकि यहां पर जो हेल्थ है उसका बेनिफिट है वो यहां पर सभी को मिल सके और रिस्क यहां पर कम से कम हो, इसी को कहा जाता है fortification. लेकिन यहां पर biofortification क्या होता है, देखिए ऑलमोस्ट ये सेम चीज है लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट अंतर है जो कि आपको पता होना चाहिए। बेसिकली क्या होता है, biofortification में जब प्लांट यहां पर ग्रो कर रहा होता है तभी हम यहां पर उसके न्यूट्रिशियस क्वालिटी को इंक्रीज करने की कोशिश करते हैं। लेकिन जब नॉर्मल fortification होता है, जो कन्वेंशनल मेथड होता है, उसमें क्या होता है कि एक बार crop हो गया, यहां पर उसकी हार्वेस्टिंग हो गई और जब ये प्रोसेसिंग में जाता है उस समय यहां पर उसके न्यूट्रिशियस क्वालिटी को इंक्रीज किया जाता है। लेकिन biofortification में क्या होता है, जब crop ग्रो कर रहा है उसी समय यहां पर हम उसके न्यूट्रिशियस क्वालिटी को इंप्रूव कर देते हैं। अब ये कई प्रकार से किया जा सकता है, जैसे कि एग्रोनॉमिक प्रैक्टिसेस हो गए, प्लांट ब्रीडिंग हो गया, मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी हो गया। इस तरह की जो मॉडर्न जो टेक्नोलॉजीज हैं उसकी मदद से हम यहां पर biofortification कर सकते हैं। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। तो fortification ये कन्वेंशनल मेथड से होता था, मैनुअल मेथड से होता था, जब प्रोसेसिंग हो रही है, एक बार हार्वेस्ट हो गया crop का, उसके बाद प्रोसेसिंग के समय किया जाता है। लेकिन ये शुरुआत से ही यहां पर biofortification के केस में उसकी न्यूट्रिशियस क्वालिटी को इंक्रीज किया जाता है। जैसे कि यहां पर आप कई सारे एग्जांपल देख पाओगे, iron biofortification of rice, bean, sweet potato, इसके अलावा जिंक biofortification होता है, मतलब कि जिंक का जो मात्रा है वीट के अंदर, राइस के अंदर, वो इंक्रीज कर दिया जाता है। इसके अलावा प्रो विटामिन ए है वो स्वीट पोटैटो में इंक्रीज कर दिया जाता है, मेज में इंक्रीज कर दिया जाता है। तो बेसिकली हम क्या कर रहे हैं, इन सभी फूड crop की जो न्यूट्रिशियस क्वालिटी है उसको इंप्रूव करने की कोशिश की जा रही है। अब मैं अगर आपसे भारत की बात करूं कि अभी तक हमारे देश के अंदर कौन-कौन से ऐसे क्रॉप्स हैं जो कि biofortified है, मतलब कि उसको डेलिबरेटली यहां पर उसकी न्यूट्रिशन क्वालिटी इंक्रीज करने की कोशिश की गई है, तो अगर आप देखोगे तो पहले उतना ज्यादा हम इसको जो है नहीं करते थे। 2014 के पहले यहां पर भारत सरकार ने खुद बताया था, आंकड़ा है ये, कि 2014 के पहले सिर्फ एक biofortified variety of crop हुआ करता था। लेकिन पिछले पांच सालों से जिस तरह से यहां पर इस पर फोकस किया गया है, आज के डेट में 53 इस तरह के वैरायटीज आपको देखने को मिलेंगे। और ध्यान रखिएगा, इसको डेवलप किया जाता है by national agricultural research system. ये डायरेक्टली आता है आपका under ICAR, Indian council of agriculture research के थ्रू ये सारे डेवलपमेंट यहां पर किए जाते हैं। अब मैं आता हूं कि यहां पर कल क्या हुआ था। 16 अक्टूबर वर्ल्ड फूड डे के दिन यहां पर प्राइम मिनिस्टर ने डेडिकेट किया 17 new biofortified varieties of 8 crops to the nation. अब ये crop कौन कौन से हैं यहां पर 17 न्यू biofortified, इसके पहले आपको समझना चाहिए कि इससे मदद क्या होगी। तो यहां पर बताया जा रहा है कि उसकी जो न्यूट्रिशनल वैल्यू है वो 3 गुना बढ़ जाएगी। तो एक तरह से उसको न्यूट्री थाली का नाम दिया गया है कि किस तरह से जो इंडियन थाली है उसको न्यूट्री थाली में हम कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा यहां पर ध्यान रखना है कि ये जितने भी क्रॉप्स की हम बात कर रहे हैं जो कि यहां पर रिलीज किया गया है biofortified varieties, ये बेसिकली आपका जो लोकल फार्मर्स होते हैं उनकी जो वैरायटीज होती हैं, अलग-अलग स्पीसीज होती हैं, उन्हीं की मदद से यहाँ पर इसको इंक्रीज करने की कोशिश की गई है। इसके अलावा आप देखोगे तो यहाँ पर ये जो क्रॉप्स हैं उसके अंदर आपको कई सारे एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स देखने को मिलेंगे, आयरन, जिंक, कैल्शियम, प्रोटीन, इस तरह के बहुत सारे आपको जो न्यूट्रिशियस क्वालिटी के जो क्रॉप्स होंगे वो यहाँ पर देखने को मिलेगा। इनफैक्ट इसके अलावा क्या होता है, कई बार crop के अंदर जो हमारे ह्यूमन ग्रोथ को अफेक्ट कर सकता है, डेवलपमेंट को अफेक्ट कर सकता है, उसको रिड्यूस करने की कोशिश की गई है। उसको कहते हैं एंटी न्यूट्रिशनल फैक्टर। कई सारे crop के अंदर एंटी न्यूट्रिशनल फैक्टर होते हैं, जैसे कि यूरोसिक एसिड हो गया, ट्रिप्सिन इनहिबिटर हो गया, इन सबको क्या किया गया है, रिड्यूस कर दिया गया है और दूसरी तरफ यहां पर जो न्यूट्रिशंस होते हैं उसको इंक्रीज कर दिया गया है। तो दोनों तरफ से यहां पर बेनिफिट है। अगर हम फार्मर के पर्सपेक्टिव से बात करें तो यहां पर बताया जा रहा है कि जो फार्मर की इनकम है वो इंक्रीज हो सकती है। फार्मर के लिए जो न्यू एवेन्यूज हैं एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट के लिए वो भी यहां पर बेहतर हो सकता है। और ये जितने भी रिलीज किए गए हैं इसको बताया जा रहा है कि भारत सरकार के कई सारे प्रोग्राम्स हैं, जैसे कि मिड डे मील हो गया, आंगनवाड़ी हो गया, कुपोषण मुक्त हो गया, इस तरह के कई सारे स्कीम्स के साथ लिंक कर दिया जाएगा। जैसे कि मिड डे मील में यहाँ पर अब इस तरह की जो वैरायटीज के क्रॉप्स होते हैं, जो फूड होते हैं, वो देने की कोशिश की जाएगी ताकि बच्चों को और ज़्यादा न्यूट्रिशियस फूड मिल सके। इसके अलावा बताया जा रहा है कि ये काफ़ी कॉस्ट इफेक्टिव होगा, सस्टेनेबल होगा। किस लिए? malnutrition को हटाने के लिए, क्योंकि malnutrition से निपटना इतना आसान नहीं है। यहाँ पर बहुत सारा रुपया खर्च किया जाता है, काफ़ी सारा बजट उसके एलोकेट करना पड़ता है। लेकिन अगर हम इस मेथड के थ्रू करते हैं तो यहाँ पर ये काफ़ी कॉस्ट इफेक्टिव सोल्यूशन हो सकता है। इसके अलावा यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो हम लाइव स्टॉक को जो, जो हम यहाँ पर चारा वगैरह देते हैं उसकी भी क्वालिटी अगर अच्छी होगी तो लाइव स्टॉक से जो हमें प्रोडक्ट मिलता है, मिल्क हो गया, इस तरह की चीज़ें भी हमारी इंक्रीज हो सकती हैं। तो ये मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसके अलावा अगर आप जानना चाहते हो कौन कौन से 17 biofortified crop हैं, इन सभी के नाम यहां पर लिखे हुए आप देख सकते हो। जैसे कि राइस की एक क्वालिटी है, इसके अलावा वीट के आपको 5 क्वालिटी देखने को मिलेंगे अलग अलग प्रकार। इसके अलावा मेज हो गया, ये 3 प्रकार का है, मिलेट आपको 2-3 प्रकार के देखने को मिलेंगे, मस्टर्ड है, ग्राउंडनट है 2 प्रकार के, और यैम है। तो बेसिकली टोटल 17 यहां पर वैरायटीज हैं, इसमें टोटल आपको 8 क्रॉप्स देखने को मिल रहा होगा। अब इसमें मैं आपको एक, एक जस्ट एक एग्जांपल बताऊं, जैसे कि राइस वाला हो गया, तो राइस का आप एग्जांपल यहां पर देख सकते हो, इसका नाम है सी आर धान 315। आपके exam में आ सकता है कि सी आर धान 315 रिसेंटली न्यूज में था। ये क्या है बेसिकली, तो ध्यान रखना biofortified राइस वैरायटी है। यहां पर जो जिंक की मात्रा है उसको बढ़ाने की कोशिश की गई है in polished grains in comparison to, यहां पर आप देख सकते हो कि नॉर्मल में ये 12 टू 16 पीपीएम होता है, लेकिन इसके अंदर आपको जिंक की मात्रा 24.9 पीपीएम देखने को मिलेगी। बाकी मैच्योरिटी डेट और बाकी सारी इंफॉर्मेशन बताई गई है। इसका एडेप्टेशन कहां पर होगा, महाराष्ट्र और गुजरात के अंदर। इसके अलावा मैंने आपको बताया था कि मिलेट्स के भी कई सारे प्रकार आप देख सकते हो, यहाँ पर कई प्रकार के आपको मिलेट्स भी देखने को मिलेंगे। तो millets let me tell you कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है हमारे malnutrition को हटाने में, क्योंकि इसके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट होते हैं। जैसे कि यहाँ पर कई सारे डिजीज हो गए, एंटी डायबिटिक प्रॉपर्टीज होता है इसके अंदर, ये जो हमारा ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस होता है उसको रिड्यूस करने में मदद करता है, एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज इसके अंदर होते हैं, एंटी हाइपरटेंसिव ये एक तरह का काम करता है, ओबेसिटी आज के बहुत सारे हम घरों में देखते हैं यहाँ पर ओबेसिटी का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, हैवी वेट हो जाते हैं, तो उसको भी मटाने में ये मदद करता है। हार्ट डिजीज से रिलेटेड, मतलब आप देख सकते हो जो मिलेट्स है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है, इसको भी ध्यान में रखिएगा। अब देखिए ये सारी चीज़ें हम बात कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, ताकि जो नरिशमेंट है, पोषण है, वो अच्छे से हो सके। और इसको आपको रिलेट करना होगा, भारत सरकार ने 2018 में एट्थ मार्च को वुमेन्स डे होता है, आपको पता होना चाहिए, तो पोषण अभियान स्टार्ट किया था। ये बेसिकली तीन साल का प्रोग्राम है, नाइन थाउजेंड करोड़ रुपीस इसमें खर्च किए जाएंगे। जितने भी स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज हैं 36 इन नंबर, सभी को यहां पर कवर किया जा रहा है। और उसका जो बेनिफिट है दोस्तों, ये 10 करोड़ लोगों तक पहुंच सकेगा, 10 करोड़ पीपल। ये चलेगा आपका 31 मार्च 2021 तक। और यहां पर इस पोषण अभियान को और ज्यादा इफेक्टिव बनाने के लिए सरकार कुछ और कदम ले रही है, जैसे कि आप देख सकते हो जो मिनिस्ट्रीज हैं इससे रिलेटेड उन सभी को साथ लाया जाएगा। न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन स्पेसिफिक रिव्यूज किए जाएंगे हर एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर। यहां पर जो एक्शन प्लान है उसको एक साथ मर्ज करने की कोशिश की जाएगी। मतलब ये पोषण अभियान को और ज्यादा इफेक्टिव बनाने के लिए और भी कई सारे कदम ले रही है सरकार। तो आई होप दोस्तों ये जो वीडियो था रिगार्डिंग 17 न्यू biofortified varieties of 8 crops, यहां पर सभी जानकारी मैंने दे दिया है। अगर आपने ध्यान से सुना होगा, मैंने इस वीडियो में जिक्र किया था माइक्रो न्यूट्रिएंट्स के बारे में। तो यहां पर बेसिकली क्या होता है, एक होता है मैक्रो न्यूट्रिएंट्स, दूसरा होता है माइक्रो न्यूट्रिएंट्स। आपको इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में बताना है कि कौन-कौन सी चीजें यहां पर माइक्रो न्यूट्रिएंट्स के अंदर आएंगी। इसका राइट आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिए और इसका राइट आंसर मैं अपने इंस्टाग्राम प्लस अगर आप इंस्टा पे नहीं हो तो टेलीग्राम से भी मैं डाल दूंगा, वहां से आप ले सकते हो। मैं लगातार कई सारे क्विजेस डालता रहता हूं, आप इंस्टाग्राम में स्टोरीज के फॉर्म में जाकर इसको प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई कोर्स परचेज करना चाहते हैं, आप StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.